पीएफसी का शेयर आने वाले दो से ढाई महीने के अंदर लगभग आपको पिछहत्तर परसेंट का रिटर्न दे सकता है और अगर पाँच महीने की बात करें तो हंड्रेड परसेंट का रिटर्न देने की क्षमता रखता है। और अगर हम जिस हिसाब से सेक्टर की री रेटिंग देख रहे हैं, इसी हिसाब से सेक्टर की री रेटिंग होती रही तो इस कंपनी का शेयर प्राइस आपको चार डिजिट में भी दिखाई दे सकता है आने वाले छः महीने के अंदर। और कारण क्या है? कारण बिल्कुल साफ है, कंपनी के वैल्यूएशन। और मजे की बात तो ये है, पीएफसी के शेयर को आरईसी की शेयर के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो वैल्यूएशन इस समय आरईसी से कम मिल रहे हैं। और जबकि देखा जाए तो आरईसी जैसी कंपनी के अंदर पीएफसी 52.5 परसेंट स्टेक होल्ड करती है। तो बाजार जब भी इस तरीके की गलतियां करता है तो बाजार को उसकी कीमत पे करनी होती है और वो कीमत होती है शेयर को बढ़ाकर या घटाकर। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ यही डिस्कस करने वाला हूं, ऐसे कौन से बड़े कारण यहां पर दिखाई दे रहे हैं जो पीएफसी के शेयर में इतनी बड़ी तेजी ला सकते हैं। तो चलिए मेरे साथ आज इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं। Power finance corporation हमारे देश की पावर सेक्टर के अंदर फाइनेंस करने वाली देश की नंबर वन कंपनी है, या आप कह सकते हैं दिग्गज कंपनियों में शुमार है। नंबर वन ये कंपनी जिसके पोर्टफोलियो साइज अगर आप देखें आरईसी के मुकाबले लगभग डबल साइज है। और पावर सेक्टर की इस तेज़ी में जो फाइनेंसिंग होगी वो कहा जा सकता है कि इन कंपनियों के बगैर पूरी होनी मुमकिन नहीं है। उसके बावजूद भी इस कंपनी के वैल्यूएशन आरईसी के कंपैरिजन में सस्ते हैं। और अगर पूरे ओवरऑल पावर सेक्टर के हिसाब से, फाइनेंसिंग सेक्टर के हिसाब से भी अगर हम देखें तो ये तो पूरा ही सेक्टर इस समय अंडरवेट है। पीएफसी जैसी कंपनियां पावर सेक्टर के अंदर बिजली बनाने वाली कंपनियों को फाइनेंस कर रही हैं, ट्रांसमिशन लाइन वाली कंपनियों को फाइनेंस कर रही हैं और साथ ही साथ जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती हैं उन कंपनियों के भी प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस कर रही हैं। और रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर जो कैपेक्स हो रहा है उसको भी ये कंपनी बड़ा सीरियसली लेकर उस पर काम कर रही है और अपने भी बुक्स में ग्रीन एनर्जी पोर्टफोलियो का साइज लगातार बढ़ाने में लगी हुई है। साथ ही साथ अगर हम बात करें जिस तरीके से गवर्नमेंट इस समय पावर सेक्टर के अंदर प्रोडक्शन को लेकर या कैपेसिटी को लेकर जो करंट कैपेसिटी है उसको आने वाले पाँच सालों में डबल करने के लिए काम कर रही है, तो और कंपनियां जिस हिसाब से सरकारी कंपनियां कैपेक्स कर रही हैं तो उसकी तो तेजी इन कंपनियों को सीधी सीधी मिलती हुई यहाँ पर दिखाई दे रही है। अब मैं आपके साथ कुछ ऐसे पॉइंट डिस्कस करता हूँ जिससे आपको खुद पता लग जाएगा कि Power finance corporation का जो शेयर प्राइस है वो बिल्कुल भी जस्टिफाइड नहीं है, वो क्लियर कट अनजस्टिफाइड है। हम बात करें एफ वाई ट्वेंटी थ्री की तो आरईसी जैसी कंपनी जो है लगभग ग्यारह हजार पचपन करोड़ रुपए का मुनाफा बना रही थी और Power finance corporation लगभग इक्कीस हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए का। तो प्रॉफिट के मुकाबले अगर देखा जाए प्रॉफिट के अंदर Power finance corporation का प्रॉफिट आरईसी से डबल है।
यहीं अगर हम बात करें लोन बुक की, तो आरईसी की लोन बुक है चार लाख पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए की एफ वाई ट्वेंटी थ्री की, और Power finance corporation की है आठ लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए की। नेटवर्थ की बात करें तो सत्तावन हज़ार छः सौ अस्सी करोड़ रुपए की नेटवर्थ है आरईसी की। यहीं अगर Power finance corporation की बात करें तो लगभग वो डबल है, एक लाख ग्यारह हज़ार छः सौ अस्सी करोड़ रुपए के आसपास है। नेट एनपीए की बात करें तो दोनों का लगभग एक परसेंट के आसपास है। नेट इनकम की बात करें, नेट इंटरेस्ट इनकम की, तो आरईसी की लगभग उनतालीस हज़ार दो सौ तिरपन करोड़ रुपए की इनकम थी। यहीं पी Power finance corporation की लगभग छिहत्तर हज़ार चार सौ छियानवे करोड़ रुपए की है। ये भी लगभग डबल सी दिखाई देती है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स मार्जिन की बात करें तो आरईसी का मार्जिन 28 परसेंट का है, Power finance corporation का 27.68 का है, जो कि लगभग बराबर है। यहीं अगर हम बात करें कॉस्ट ऑफ फंडिंग की, साढ़े सात परसेंट की फंडिंग लगभग दोनों कंपनियों की है। दोनों ही सरकारी कंपनियां हैं, दोनों की कॉस्ट ऑफ फंडिंग लगभग साढ़े सात परसेंट की है। यहीं अगर हम बात करते हैं कंपनी के वैल्यूएशंस की, तो एफ वाई ट्वेंटी थ्री के अर्निंग के हिसाब से आरईसी को मिल रही है लगभग 1.25 की बुक वैल्यू और पीएफसी को मिल रही है लगभग 0.7 की बुक वैल्यू। यहीं अगर हम बात करें पी की, प्राइस टू अर्निंग रेशो की, तो आरईसी को मिल रहे हैं लगभग छः की पी, और अगर Power finance corporation को बात करें तो लगभग साढ़े तीन का पी मिल रहा है। तो आप तो पहले यही डिसाइड कर लीजिए ये किस तरीके से जस्टिफाइड है। और इसके पीछे मैं आपको एक बहुत बड़ा मोटा कारण बता देता हूं कि ऐसा क्यों है। आरईसी का share price Power finance corporation के मुकाबले अभी थोड़े दिनों पहले काफ़ी सस्ता था। लोगों ने सस्ते शेयर को पकड़कर इसमें तेजी पहले बना ली। अब दोनों के प्राइस आसपास दिखाई दे रहे हैं। और Power finance corporation के अंदर तो अभी आपको बोनस शेयर भी मिलने वाला है। इसका शेयर प्राइस आपको घटता हुआ दिखाई देगा क्योंकि शेयर की क्वांटिटी बढ़ जाएगी। तो जब ये शेयर आपको हो सकता है आरईसी से सस्ता दिखाई दे, इसका चलने का एक ये भी कारण बनेगा। और साथ ही साथ जो कंपनी के वैल्यूएशंस हैं, अगर वो पिछले फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से ही मिल जाएं तो इस कंपनी के शेयर प्राइस में आपको अगले दो महीने के अंदर लगभग पिछहत्तर परसेंट की तेज़ी दिखाई देनी चाहिए और चार पाँच महीने के हिसाब से लगभग डबल जो वैल्यूएशन इस समय आरईसी को मिल रहे हैं। और जिस हिसाब से इस सेक्टर की री रेटिंग हो रही है और आरईसी की भी री रेटिंग होती है, जबकि पहली री रेटिंग पीएफसी की होनी चाहिए क्योंकि पीएफसी सेक्टर लीडर है, तो उस हिसाब से अगर इनको प्राइस टू बुक दो का भी मिल जाए तो ये तो कंपनी सीधा सीधा यहाँ पर चार डिजिट में जाती हुई दिखाई दे रही है। और मज़े की बात यह है कि जो पावर सेक्टर के अंदर जो कैपेक्स हो रहा है, इस कैपेक्स के अंदर लगभग अगले पाँच सालों के अंदर इकतीस लाख करोड़ रुपए की जरूरत पड़ सकती है, ये Power finance corporation का कहना है। तो उस हिसाब से तो इनके लिए कितना बड़ा स्कोप है अभी अपना काम बढ़ाने के लिए।
तो ये सेक्टर जो है काफ़ी ब्रॉड सेक्टर होता हुआ दिखाई दे रहा है। और आप ये देखिए फाइनेंस सेक्टर के अंदर जो छोटे-छोटे बैंक हैं उनको इस समय दो, ढाई, तीन का मल्टीपल मिल रहा है बुक वैल्यू पर, और इन कंपनियों को क्या मिल रहा है, सवा का मल्टीपल, एक, एक से भी कम का मल्टीपल। तो इनके तो वैल्यूएशन बहुत ही ज़्यादा कम है। तो जैसे जैसे ये रैली ब्रॉड बेस होती जाएगी इनके वैल्यूएशन आपको बढ़ते हुए दिखाई देंगे। Power finance corporation के शेयर में तेज़ी आने के एक कारण नहीं है, ये अनेक कारण है जो मैं आपको बता रहा हूँ, और ये तेज़ी आरईसी में भी दिखाई देगी। तो मेरी नज़र में तो जिन लोगों ने Power finance corporation जैसी कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करा हुआ है उन लोगों को तो इस कंपनी को अपने अकाउंट में डालकर भूल जाना चाहिए और शॉर्ट टर्म के हिसाब से इनमें ज़्यादा दिमाग ना लगाएं। ये बहुत ही ज़्यादा अंडर वैल्यूड स्टॉक इस समय है, जो कि इस समय बहुत चीप प्राइस पर आपको अवेलेबल हैं। और डिविडेंड और बोनस बांटना तो इन कंपनियों का कर्तव्य है, ये आप कह सकते हैं कि इनकी मजबूरी है, तो वो भी एक अलग ही कमाई होती है। तो मेरी नज़र में इन कंपनियों को लॉन्ग टर्म के व्यू के हिसाब से, लॉन्ग टर्म का मतलब साल दो साल के हिसाब से आप इनको पोर्टफोलियो में रखिए, यहाँ पर पूरा पैसा बनता हुआ दिखता है। बाकी आप भी थोड़ा सा पावर सेक्टर पर नज़र बना के रखें। पावर सेक्टर के अंदर, इंफ्रा सेक्टर के अंदर काफ़ी हमने बड़ी कवरेज करी है, वो उसका कारण ही ये है कि ये शेयर वैल्यूएशन के हिसाब से काफ़ी अच्छे हैं। उम्मीद करता हूँ Power finance corporation को लेकर आपको काफ़ी कुछ मदद मिली होगी। वीडियो अच्छी लगे तो भाई एक ही बात है, लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।